अच्छा सुनो सब्सक्राइब करते वक्त ना कंजूसी मत दिखाना मुफ्त है चुपचाप सब्सक्राइब करो। <laughs> Thanks.
Hello दोस्तों TECHNO VISHWAJEET के एक और Video में स्वागत है आपका। तो गाइस यार यहाँ पर फाइनली आज Realme 5s में जो अगस्त का update है उसको यहाँ पर सितंबर में रोल आउट स्टार्ट कर दिया गया है। हालांकि Realme इस बार लेट है, बट आज से हमें प्रॉपरली Realme 5 में update मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और गाइस इस update का जो हमें वर्जन दिखने को मिलता है वो मिलता है c.55 का। और गाइस इस update के अंदर आप सभी को ColorOS 7.1 और ColorOS 7.2 के जो मिक्स फीचर्स है वो आपको इस update में दिखने को मिल रहा है, लाइक स्मूथ स्क्रॉलिंग फीचर्स, साथ ही साथ और भी बहुत सारे फीचर्स को इस update में ऐड की गई है। तो इसे हम लोग Realme 1.1 या फिर Realme 1.2 भी कह सकते हैं। तो इस update के रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस video में दी जाएगी, इसलिए video को पूरा देखिएगा। तो चलिए आज के मज़ेदार video को शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ नया हमें इस update में दिखने को मिलता है। और अगर आपको ये video पसंद आया तो video को Like कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज की video को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रहा Realme 5s का new update. बात करें इस update के वर्जन और साइज़ के बारे में तो यहाँ पर पहले ही मैंने आप लोगों को बता दिया था कि इस update का जो वर्जन हमें मिलता है वो मिलता है c.55 का। और गाइस बात करें इस update के साइज़ के बारे में तो इस update का साइज़ हमें मिलता है 265 MB का, यानी कि लगभग 270 MB का update है। और गाइस बात करें इस update के चेंजेस के बारे में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रहा इस update का चेंज लॉग। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस update में आपको बहुत सारे new चेंजेस एंड फीचर्स आपको दिखने को मिलता है। तो चलिए बात करते हैं इन सारे new चेंजेस एंड फीचर्स के बारे में। तो दोस्तों जो सबसे पहले हमें चेंजेस दिखने को मिलता है इस update में वो मिलता है सिक्योरिटी में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच अगस्त 2020, यानी कि गाइस इस update में आपके मोबाइल में मिल जाएगा अगस्त 2020 के लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच का सपोर्ट। हालांकि गाइस ये अभी ओल्ड हो चुका है क्योंकि अभी सितंबर चल रहा है और हमें इस update में अभी तक सिक्योरिटी पैच अगस्त का ही मिला है। और गाइस उसके बाद जो हमें चेंजेस देखने को मिलता है वो मिलता है Realme Lab में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि added super night time stand by feature, यानी कि गाइस इस update में आपके मोबाइल में super night time stand by feature को ऐड कर दिया गया है। और इस फीचर को अगर आप अपने मोबाइल में इनेबल करते हो तो रात में आपकी जो बैटरी ड्रेन होती है उससे आपको राहत दिखने को मिलेगा। और नेक्स्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एडेड स्मूथ स्क्रॉलिंग फीचर। तो फाइनली गाइस इस update में आपके मोबाइल में स्मूथ स्क्रॉलिंग फीचर को ऐड कर दिया गया है और इस फीचर को इनेबल करके आप अपने मोबाइल में 90 हर्ट्ज डिस्प्ले को एक्सपीरियंस कर सकते हो। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेटिंग में भी बहुत सारे चेंजेस यहाँ पर किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि added long press to copy IMEI in the status information interface, यानी कि अब आप अपने मोबाइल में IMEI number को डायरेक्टली कॉपी करके कहीं पे भी पेस्ट कर सकते हो। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि optimize the default display of battery percentage, यानी कि गाइस यहाँ पर आपके मोबाइल में जो बैटरी परसेंटेज का डिफॉल्ट डिस्प्ले है उसको भी यहाँ पर ऑप्टिमाइज कर दिया जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर आपको सिस्टम में भी बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि added long press to uninstall app directly in the app drawer, यानी कि अगर आप ऐप ड्रॉर में किसी भी ऐप को लॉन्ग प्रेस करते हो तो वहाँ पर आपको अनइंस्टॉल का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। हालांकि गाइज ये फीचर पहले भी अवेलेबल था, बट हो सकता है कि इस फीचर को और भी ऑप्टिमाइज किया गया हो। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि fix the issue that the split screen can not be used after enable the third party launcher, यानी कि जब भी आप अपने मोबाइल में किसी भी थर्ड पार्टी लॉन्चर को यूज करते हो तो वहां पर स्प्लिट स्क्रीन प्रॉपरली वर्क नहीं करता था। तो गाइस इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है, यानी कि अब आपके मोबाइल में स्प्लिट स्क्रीन अच्छे से वर्क करेगा। और गाइस उसके बाद यहाँ पर आपको स्टेटस बार में भी बहुत सारे चेंजेस दिखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि added independent switch toggle of focus mode. तो गाइस यहाँ पर फाइनली स्टेटस बार में इंडिपेंडेंट स्विच टॉगल फीचर को ऐड कर दिया गया है। और गाइस उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि added OTG switch toggle to notification panel. तो गाइस यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में OTG स्विच टॉगल को यहाँ पर ऐड कर दिया गया है, यानी कि अब आप नोटिफिकेशन पैनल से डायरेक्टली OTG को कंट्रोल कर सकते हो। एंड नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि optimize status bar viewing added second display option. तो गाइस यहाँ पर जो स्टेटस बार का व्यूइंग है उसको यहाँ पर ऑप्टिमाइज कर दिया जाएगा, साथ ही साथ सेकेंड डिस्प्ले ऑप्शन को भी यहाँ पर ऐड कर दिया जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि optimize viewing for system update prompt popup window. तो गाइस यार यहाँ पर जो सिस्टम अपडेट का पॉपअप विंडो आता है उसको भी यहाँ पर ऑप्टिमाइज कर दिया जाएगा। एंड लास्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको कैमरा में चेंजेस दिखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि fix the issue that the preview and video recording interface are dimmed in night scene while using third party application. तो गाइस जब भी आप अपने मोबाइल में किसी भी कैमरा के थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस को यूज करते हो, जैसे कि ओपन कैमरा या फिर जी कैम, तो वहां पर आपको वीडियो रिकॉर्डिंग प्रीव्यू में प्रॉब्लम दिखने को मिलता है। तो गाइस इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर दिया गया इस अपडेट में, यानी कि अब आपको कोई भी इशू दिखने को नहीं मिलेगा। तो गाइस यही सारी इंप्रूवमेंट्स की गई है Realme 5s के new update में। और देखा जाए तो ये अपडेट बहुत ही अच्छा है, साथ साथ इस अपडेट में बहुत सारे चेंजेस एंड फीचर्स भी हमें दिए गए हैं। तो एक बार आप अपने मोबाइल में अपडेट को चेकआउट कर लीजिए, हो सकता है आपको अपडेट मिल गया हो। और अगर अभी तक आपको अपडेट नहीं मिला है तो घबराइए मत दोस्तों, दो तीन दिनों के अंदर आप सभी को अपडेट मिल जाएगा। होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।